बीते साल हिंदुस्तानी होली का प्युहार मना रहे थे, हवा में गुलाल था लोग हाथ से हाथ मिला रहे थे, हाथों से स्प्रेंग करने के लिए पिछकारियां थे, मुह पर मिठाई के निशा थे, दिन खुशहाल थे, महफिले थे, नस्दीकियां थे, लेकिन किसी को जरा भी इल्म नहीं था कि आने वाला कल एक बड़ी जंग लेकर आएगा हवा में जहर होगा, हाथ से हाथ मिलाने में खौफ, हाथों में सैनेटाईजर की शीशियां होंगी, मुह पर मास्क दिन डर के साई में महफिले ख्यालों में नजदीकियां सिर्फ फोन पर वो दिन थे अब क्या दिन क्या राते हैं दिलों में डर हैं और उसी की बाते हैं इस वाइरस या दुश्मन ने हमें अंदर से मारा तो बाहर से तोड़ा भी है कोई जीवन छोड गया तो कोई किष्टों में छोड रहा है कोई सांसों की गिन्ती थमने से रात की रोटी ना खा सका तो किसी को नसीब भी न हूँ कहीं मासूम यतीम हो गए तो कहीं भाई बेसहारा किसी मा की गोद सूनी तो किसी पत्नी की मांग का सिंदूर से मट गया और किसी का थूर सब कुछ मिट गया सन्नाटा समझते हैं आप शुपपी बीते दो साल से सडकों पर यही तो देख रहे हैं सन्नाटा, मातम, अस्पताल, ओक्सीजन की कमी और तमाम तस्वीर है त्ल-तल मर रहे हैं, डर के साय में जी रहे हैं, अमारी गलती क्या है? कोई गलती नहीं हमारी हम सब बेगुना है लिकिन फिर क्यूँ इन परेसाणियों का सामना हम किसी को करना पड़ रहा है कल तक बेवजह परेशानियों के बीच रहते थे, वह घरीब थे गरीब बेबजा मुश्किलों में जीते थे लेकिन आज क्या अमीर क्या गरीब सब एकी तराजू में जी रहे हैं हर कोई परिशान है, डर रहा है, खौफ में हर चगा यही मनजर है और एक कहानी मैं जो आपको सुनाने जा रहा हूँ इसमें शब्द कम है, एहसास ज़्यादा है तो इसको अगर आप देखेंगे तो आप एहसासों के जरीए इसको समझने की कोशिश कीजेगा तो कहानी यह है कि कल तक एक बेटी जो अपने पिता की उंगली पकड़कर सड़क पर चलना सीखती थी एक बेटा जो अपने पिता से साइकल चलाना सीख रहा था आज जब वो सुबह उठता है न तो वो अपनी मा से पूछता है मा पिता कहा है, पापा कहा है एक बच्ची सुबह उठकर पूछती अपने पिता से मम्मी कहा है कोई पूश्ता है मामा कहा है कोई पूश्ता है मौसी कहा है कोई पूश्ता है मेरा भाई कहा है हर कोई कोरुना से नहीं जीत सका लड़ाई सबने लड़ी और हम जीत के करीब हैं जीत कर ही जाएंगे हिंदुस्तानी जो कौम है वो अपना नाम लिखवाएगी करोडों सालों बार, हजारों सालों बार, बात होगी न, तो इस कौम की बात होगी कि हिंदुस्तानियों ने इस लड़ाई को लड़ा और बहुत अच्छे से जीए भी लेकिन आज के वक्त, मीडिया की जिम्मेदारी निभाते हुए कोरोना के हवाले से वो चीज़े दिखाना भी एहम है, जो चीज़े नहीं दिखाई गई तो आज हम बात करेंगे ऐसे लोगों से, जिनकी कोई बात नहीं, जो लाइन में सबसे आखिर में खड़े होते हैं, उनकी बात करेंगे आज आज हम मजदूरों से बात करें इसलिए हम बात करने उनसे पहुँचें उनसे बात की और जानने की कोशिश की कि जो हुक्मरान जो बैटे बटे अंग्रेजी के जो लफजों में जो तमाम 20 लाग करोड, 30 लाग करोड, 10 लाग करोड की बात करते हैं यह 20 रुपए भी उनकी जेव तक पहुचता है यह सर्फ करोडों की जो बाते हैं वो जुमलेवाजी बनकर हवा में तेरती हैं चलिए, प्रोग्राम शुरू करते हैं लोग जो दो दिहारी मजदूर हैं, दिन में कमाते हैं तो रात में खाते हैं अब बात करेंगे, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि क्या कुछ बदला, क्या तस्वीर बदली आप सबसे पहले अपना नाम बताईए और यह बताएए कहां से हैं आप इस बार एक काम किया गया था, इस बार फैक्टरियां चालू रखी गई थी बाकी जो और तमाम उद्यों के काम थे उनको भी शुरू किया गया था, बताया गया था कि मजदूरों की सहूलियत के लिए आपको ऐसा लगता है कि काम और आदम नहीं मिल रहा है, अभी भी काम नहीं है अब भी काम नहीं हैं से कवार माने वाले हैं एक लड़का एक लड़की वेनां सब जांते हैं हमाने काम कारता था अपना वह बैजता हूं तो वही से चलता है धर्मकर्म सर हम अपना रेकोष्ट मीडिया वाले से करेंगे कि हमें भी सर कुछ नोकरीद हो या हमरा पाता लो सरकी मैं भी अपने बाल बच्चे के सुखी रखूं पढ़ा हूं दिखाओं अपने जैसे ना वना हूं आप कहां से अधान लुद बटेज बोलिए इसाया रही है थे डादा समस्यां लुद लगशा बहुत ज्यादा ज्यादा है और बहुत हम लोग परेशान है सब्सक्राइब करें तो रोटी दाल चलाना बारी पर राज टाइम पर काम यहां करें करें दो या तीन महीने हो गया बिल्कुल काम एक रूप है काम कुछ नहीं है काम कोई काम नहीं है सरकार हम लोगे परसान कर रखी है सरकर है कोई कामना है माधी जी जी घेए नहीं है राम रात राज आग 위ा सर्य वहीं क्यों कि रखें रखेंगे कर राоду राज एम रहीं अपर देखेंए कहां से हैं मैं बलाएं पम लेंफे मोत शहर से दखाव लोग भाब दिटी बहुत काफी बढ़ी है। बोट रहा है कि और छलेजा रहे दी लitने का राप मैं भू धार 5 रहे भून को भी नहीं हो फक्र दो कईू है केमरों को देख कर इन मजबूरों की आज तो खूब जगे लेकिन केमरों के सामने बोलने से घबराने के लहजे ने कई लोगों की आवाजों को जगा नहीं दूए फिर भी हमने जो रिकॉर्ड किया उसको लेकर हम आगे इस पूरी चेन को समझने पढ़ चले और न्यूस वर्ल्ड इंडिया की खास प्रोग्राम की टीम आवाज अपनी मन्जिल की योग बढ़ चले कि आखिर जब फैक्टरियां चालू है उद्योग चल रही है तो काम में गिरावट कि आखिर बजा क्या है यहां अकड़ों में नहीं सडकों पर पटा चलता है कि नॉड़ा में जो लेबर चौक था वहाँ पर हमने जो तमाम जो वहाँ पर मजदूर मौजूद थे उनसे बात की उनसे जानने की कोशिश कि उन्हों नों जो कुछ बताया उसके बाद सीरे हम अब आए हुए हैं नॉड़ा सेक्टर 10 का भी ब्लॉक है यहां पर गाउन ब है क्या लग रहा है आपको कहा पेंच है पहले हमारे पास 45 कारीगर थे अब भी आज के टाइम में 11 कारीगर काम कर रहे हैं फैक्टरियां तो खुल गई है लेकिन रॉम मेट्रियल के लिए दुकाने नहीं खुली हुई है आने जाने के लिए कोई सुभिदा नहीं है गवर् सब्सुर्ध्र नहीं सोछ रहे हैं कि सेम्प्लिंग के रखेंब से लिए लेकिंशन के लिए लेगी सेंप्लिंग भी मेट्यद्ध भी ऑर भी artificial होने पा रही है जैसे पिछली साल किया हुआ था आपने भी देखा हूँगा जिस तरीके से कोना आया तक तो सब कुछ बड़ी समस्या होगी थी मजदूर अपने घर की और भागने लगे इस बार सरकार कह रही है कि फैक्ट्रियां चालू है सब धंदे चालू है तो मजदूरों को समस्या नहीं लेकिन सड़क पर तो मजदूर वहीं खड़ा है आप बता रहे कि आप खुद परिशान है इस चीज अब यह कह रहा है कि खोलने के अनुमती तो मिली हुए लेकिन को मतलब नहीं बन रहा क्योंकि उपर से जब चीज़ाई नहीं रही तो उस पर समस्या रही है पूरे साइकल है यह प्रॉब्लम आ रहे खुलने के लिए खुला हुआ हुआ लेकिन एक जो रूटीन घुमने कहीं से मार्केट खुलेगा नहीं और कहां से आएंगे मार्केट से तो और आने हैं तो मार्केट बंद है तो फिर हम कैसे सर्वाइब कर सकते हैं मतलब मजदूरों के लिए क्या है कि हाँ ठीक है सरकार खाना पानी राशन का अंतिजाम करा देती है जुगार करा देती है आप लोगों के लिए तो मेरे ख्याल से वह भी कहीं से कुछ है नहीं है कि हां जी कुछ मतलब हमें सुबदा मिल जाए कोई जैसे मतलब लोन की मतलब कुछ इंस्टेंट हमाई सारी जा रही है जो यह माई मैं भी मतलब पिछले बाल तो चलो पिछले साल से इस बार जादे दिक्कते हो गई लटकते लहंगे जूलती किस्मत की बानगी बया कर रही हैं मुश्कुराते चेहरे के पीछे की थकान साफ पताती है कि यह आस खें आस में है जो कुछ खबरों के बाजार में बिखरा है वो बस बिक रहा है लाखों करोडों के पैकेज का वही हाल है जो चुटपन में चूरन के साथ चिल्डरन बैंक वाले नोटों का ख़जाना हुआ करता था दिखता था पर चलता नहीं था शायद कौमा में था वो पैसा हमारे सरकारी पैकेज के पैसों की तरह ही तो है काश गांधी जी ये सब देख पाते हैं कि नोट में उनकी फोटू की एहमियत कम और जमीर की एहमियत थोड़ी सी जादा होती है जहां जमीर पक्का है वहाँ ये चल जाता है गरीब का पेट पल जाता है जहां जमीर कच्चा है वहाँ ये उपर ही चला दिया जाता है महंगा लेमन सोडा आ जाता है बहुत लोग प्रिविलेज में होते हैं उनकी बाते भी सुनी जाती हैं मुलाकाते भी सुनी जाती हैं तमाम चीजें उनकी सुनी जाती हैं कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बोलना भी चाहें चीखना भी चाहें उनकी आवाज दब जाती है निकली नहीं पाती उन्मी में से ये लोग हैं, ये मजदूर हैं सबसे जादा कंजोर, सबसे जादा दबाए गए, सबसे जादा परिशान किये गए किस से कहें, क्या कहें, अपने दिल की बात किस से कहें, नहीं कह पाते हैं बहुत डरते हैं, खौफ में जीते हैं, कोरोना का खौफ है, फुलिस का खौफ है, सरकार का खौफ है, प्रिशासन का खौफ है, हर किसी का तो ऐसे में आज हमने इनी से बात करी, मजदूरों से आपका सीधे सीधे आपको रूबरू कराया कि किस तरीके से ये लोग अपने जीवन में जी रहे हैं हम बहुत खुश नशीव हैं कि हमारे पास सब कुछ है हमें रात में खाने को खाना है हमारे पास तो देखे कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको ये नहीं पता कि वो रात में क्या खाएंगे कि अगले दिन की जो सुबा होगी उससे देख भी पाएंगे उनका बच्चा आज खाना खाके सो भी पाएगा इस तरह के लोग है और आप कह सकते हैं कि इस तरह की कहानी दिखाने से T.R.P की कोशिश होती होगी और जादा अपने आपको रीच बढ़ाने की कोशिश होती होगी लेकिन नहीं ये कहानी ऐसी नहीं है ये कहानी एहसास की है इसको जीना चाहिए ये मुझे फर्क नहीं पड़ता कोई क्या सोचता है तो ऐसे में इस चीज़ को समझे है कि लोग किस तरीके से जी रहे हैं लोग किस तरीके से जीने को मजबूर है और इनकी भी बात जरूर होनी चाहिए मज़दूर से लेकर स्वेक्टरी के ओनर तक की कहानी एक है फिराल आज मैं इसको यहीं रोकूँँगा लेकिन एक बात आपसे जरूर करूँगा एक वादा आपसे जरूर करूँगा कि हर हिंदूस्तानी को इस वक्त इस मौके पर एक साथ आना चाहिए ताकि हम लोग एक बात लिख कर जाएं एक बात कह कर जाएं एक बात बता कर जाएं जिससे आने वाले जो हमारे बच्चे हमारी नसले जब इस चीज को पढ़े तो वो हम पर फक्र करें कि हम लोग एक साथ रहे और इस दुश्मन से डट कर मुकाबला किया और इसका सामना किया और हम जीते भी और हिंदुस्तानी इसमें सबसे अवबल नजर आए तो एक बात मैं हमेशा जो कहता हूँ वो फिर कहके जाओंगा आपसे कि जिस जगा सिर्फ अंधेरा है और चिंगारी की जरुरत है वहाँ पर आवास की टीम हमेशा चिंगारी बनने की कोशिश करती रहेगी धन्यवाद